दोस्तों, आज हम बात करेंगे रतन टाटा जी के बारे में। रतन टाटा को देश भर में और पूरी दुनिया में हर कोई जानता है। वह चहेते उद्योगपति हैं व टाटा समूह के अध्यक्ष हैं, एक बड़े व्यापारी भी हैं, जिनकी स्थापना जमशेद टाटा ने की थी। इनकी परिवार की पीढ़ी दर पीढ़ी इनका विस्तार किया और देश में अधिकतर मजबूत बनाया। टाटा दुनिया की सबसे छोटी कार बनाने के लिए भी प्रसिद्ध है। रतन टाटा का जन्म 28 दिसंबर 1937 मुंबई में हुआ था। उनके पिता का नाम नवल टाटा और उनकी मां का नाम सोनी टाटा था। इनके दादा का नाम जमशेद टाटा था। रतन टाटा की सौतेली माँ भी हैं, जिनका नाम सिमोन टाटा है। रतन टाटा जी भी अपनी स्कूलिंग पढ़ाई मुंबई में कंप्लीट की है, वहीं थोड़ी पढ़ाई अमेरिका में भी की है। दोस्तों, हम बात करेंगे आज उनकी शादी के बारे में कि उन्होंने अपनी शादी आखिर क्यों नहीं की। एक इंटरव्यू में 2011 में रतन टाटा जी ने बताया कि चार बार शादी करने का प्रयास किया, किसी न किसी कारण से पीछे हट चुके थे। लॉस एंजल में काम करने के दौरान उनको एक लड़की से प्यार हुआ था और उसके परिवार के सदस्य में किसी बीमार के कारण उन्होंने भारत लौटना पड़ा। लड़की के माता-पिता उसे भारत जाने के लिए इंतजार नहीं कर रहे थे और अभी तक उन्होंने एक भी बार शादी नहीं की। जब जे आर डी टाटा ने उन्नीस सौ इक्यानवे में टाटा संघ के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया तो रतन टाटा को उत्तराधिकारी बनाया। उसके इक्कीस वर्षों में नेतृत्व में दौरान राजस्व चालीस गुना से पचास गुना बढ़ गया। उन्होंने टाटा टी मोटर्स, Jaguar Land Rover, Tata steel का भी आविष्कार किया, जिसमें संगठन एक बड़े पैमाने पर भारत केंद्रीय समूह में वैधानिक व्यवसाय में बदल गया। रतन टाटा जी की कुल संपत्ति अड़तीस सौ करोड़ से होने के अनुमान लगाए जाते हैं। उनकी अधिकांश संपत्ति टाटा संघ के स्वामित्व में आती है। उन्होंने स्टार्टअप और प्रतियोगिताओं कंपनियों में भी कई निवेश किए हैं जो उनकी संपत्तियों में योगदान करते हैं। रतन टाटा अपनी सैलरी के छियासठ फीसदी पैसा मदद करने में दान कर देते हैं। यही कारण है कि दुनिया में अमीर लिस्ट में नहीं आते, लेकिन लोग उन्हें दिल का बहुत अमीर मानते हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय सिया राम।